मार्च सिटी लुद्याना के पॉश इलाके बसंत वेन्यू में डेवलप्मेंट ना होने की वज़े से लोगों को काफी दिक्तों का सामना करना पड़ रहा है ना तो कॉलोनाइजर और ना ही लाके का सरपंच डेवलप्मेंट की और ध्यान दे रहा है वही लोगों का कहना है कि बसंत वेन्यू के सरपंच ने प्रतेग घर्व दुकांदार से डेवलप्मेंट के नाम पर एक गर्जे हजारों रुपे ना जायस तोर पर इकटे कर लिए ना ही उन्हें कोई रसीद दी गई और इलाका निवासी भी मजबूरी में बस यह पैसे देने को मजबूर थे क्योंकि वो नर्क जैसी जिन्दगी जीने को मजबूर थे लेकि लोगों को कहना है कि जो कम सरकार और सरपंच को करना चाहिए था उसी काम के लिए सरपंच लोगों की मजबूरी का फाइदा उठाकर उनसे मोटी रकम वसूल कर रहा है यह हम नहीं कह रहे बलकि आप भी सुने इलाका निवासियों की जुबानी इस इलाके की डेवलप्मेंट का सच कि किस पैसे से हो रही है इस इलाके की डेवलप्मेंट हर शौपतों जी हर करों 15-15 जारपिय लिए लिटता जी जी देना लिए दुबर्मेंट करिए पंद्रा बंद्रा यार एक पंचयाइट कहलो चाहे एक पंचयाइट ने मतलब सुसैटी बना के उन्हेंने पैसे दिते नहीं अगे हिसाब दिता जाओगा तहां पता लगगा भी कुई कपला होया जा नहीं होया पंद्रा यार रॉट नहीं बन रही है जिदे कारण नहीं बहुत दुखी है ने खड़े बड़े जादा ने ना रात नो कोई स्टीट लाइट जल दी है ना इते पानी दा सीवरेज सारे जाम है ने पानी दाजरए गा ने साब ने ने किया जिद के या वाँगा तो मैं घ्रान लाइक भिनागा उठक तो जण इए पर झोड़ें पर उस्दा कोंदी यहां तहरी सटक डूटी हुए गढरे विछ करके बसंताले नो दे रहें गोडियर जगना रहें जड़ा है इंहें करकी सकते हैं बिच्चे लोग का तो कठ्था कर लिया किसे ने डिटे ना डिटे ती यह जब शर्पंचा यह उन्दीया जा कारपोरेशन दिया हूं दिया है कारपोरेशन दिया है पड़िक लगया जी कापला ये है जेडी पबलिक सर जेडी पबलीक कंट्रिमूट करके अपने अगरे सटकाल ना रही है झाल झाल